हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है हमारे चैनल Vaishali campus में। दोस्तों, रेलवे ग्रुप डी की रिजल्ट के लेकर अभी भी बहुत सारे डाउट बनी हुई है स्टूडेंट को। तो इसमें से डाउट अभी भी है कि उनका रॉ मार्क्स नहीं बताया जा रहा है, कितने नंबर ऑफ ऑब्जेक्शन क्वेश्चन पे ऑब्जेक्शन किए थे, कितने सही हुए या कितने गलत हुए वो भी नहीं बताया जा रहा है, या मास्टर आंसर शीट जो आती है क्वेश्चन पेपर जो उनका वो भी नहीं अभी बताया शो किया जा रहा है। तो अभी भी बहुत सारे डाउट बने बने हुए हैं। तो रेलवे ने देखिए आप लोगों को एक नोटिस जारी करके आपको बता दिया है कि हंड्रेड से ज़्यादा मार्क्स कैसे नॉर्मलाइजेशन के बाद आ सकती है। तो आपको ये डाउट क्लियर हो जाएगी, इस वीडियो में हम आपको यही बताएंगे। अगर इसके अलावा भी बहुत सारे अभी डाउट अभी रेलवे ने क्लियर नहीं किया है, जैसे आपका मास्टर आंसर क्वेश्चन पेपर नहीं बताया जा दिखाया जा रहा है, आपका नॉर्मलाइजेशन रॉ मार्क्स भी नहीं बताया जा रहा है। तो बहुत सारे अभी भी डाउट बनी हुई है। तो चलिए अभी तो ये बता दूं कि आर आर बी ने कैसे हंड्रेड से ज़्यादा मार्क्स आने की वजह बताई है। तो चलिए हम आपको ऑप्शन नोटिस पे ले चलते हैं। दोस्तों, उससे पहले रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट में डाउट ज़रूर करके पूछे, जिससे हमें भी लगे कि आपका डाउट हो है या क्लियर हो चुका है। तो कमेंट करना मत भूलिएगा। चलिए हम आपको ऑफिशियल नोटिस दिखाते हैं। दोस्तों, आर आर बी पटना के वेबसाइट से आप लोग भी डाउनलोड कर कर लीजिएगा इसको अगर करना चाहते हैं तो। देखिए, रेलवे ने बताया है लेवल वन के पदों पे भर्ती पी टी की जांच की परि हेतु परिणाम। देखिए, तो इसके बाद आपका पी टी होने वाला है। तो आपको रेलवे ने बताई है रेलवे ग्रुप डी के परीक्षा में भारी गड़बड़ी। देखिए, आपका जो परीक्षा हुआ था एक सौ बावन शिफ्ट में हुआ था, टोटल इक्यावन डे चली थी, एक पॉइंट आठ नौ करोड़ स्टूडेंट ने आवेदन किया था। मैं इसको शॉर्ट में आपको समझा देता हूँ मेनली फार्मूला क्या है। देखिए, आपको नॉर्मलाइजेशन में फार्मूला जो यूज किया जाता है, जो आपको रेलवे बता रहा है, वर्ष दो हज़ार से ही इस फॉर्म इस फार्मूला को रेलवे द्वारा यूज किया जा रहा है और इस फार्मूला से नॉर्मलाइजेशन प्राप्त अंक मतलब दो हज़ार उन्नीस का लेवल वन ग्रुप में भी किया गया है, जिसमें आपका है देख सकते हैं इस, इस फार्मूला है जहाँ पे S two best score, S one normalization किया गया शिफ्ट और एक्स ए भी नॉर्मलाइजेशन की जाने वाला शिफ्ट का औसत अंक, वाई ए भी है बेस्ट शिफ्ट का औसत अंक और एक्स है जो अभ्यर्थियों का प्राप्त अंक शिफ्ट वाइज जिनके सबसे अधिक सबसे अधिक है। तो चलिए इस फार्मूला पे तो ज़्यादा गौर नहीं करनी है, आपको बता देते। देखिए, रेलवे ने यहाँ बताया है देखिए आपका जो चौदह से उन्नीस जनवरी पे आपत्ति दर्ज करने की डेट बताया गया था, जिसमें one point eight five eight अभ्यर्थियों ने इसे ट्रैकर का उपयोग किया था, जिसमें आपका पीटी के लिए मात्र तीन गुना स्टूडेंट को सेलेक्ट किया गया है, जो अभी रिजल्ट आई है। और रेलवे ने बता रहा है कि जब नॉर्मलाइजेशन होगा तो हंड्रेड से भी ऊपर जाएगा और इनके द्वारा हंड्रेड मार्क्स जो है अभी तक रेलवे के मतलब जो भी उनके रिजल्ट आए हैं उसमें हंड्रेड मार्क्स वो एक सौ छब्बीस पॉइंट वन थ्री है मार्क्स। और इसके अलावा जो भी आपके सोशल मीडिया पे बताया जा रही है वो सब एडिट एडिटिंग किया हुआ है या जैसे भी है एडिट करके उसको बनाया गया है। रेलवे के मतलब टॉपर जो है नॉर्मलाइजेशन में इनके द्वारा वो एक सौ छब्बीस पॉइंट वन थ्री मार्क्स है हाईएस्ट मार्क्स। तो इसमें रेलवे ने यही पूरा डाउट मतलब डाउट को क्लियर करके आपको बता दिया है। से इस पे आपका लेवल वन और उसके बाद मात्र तीन गुना को पीटी के लिए बुलाया जा रहा है। तो आप लोग पीटी का भी डेट आ चुकी है, मात्र पंद्रह से सोलह दिन पीटी का डेट मतलब बच रही है। ये तेईस तारीख ना, हाँ तेईस से शायद तेईस तारीख होगा। तो जो भी है तो मात्र आप लोग पीटी पे ध्यान दीजिए। जिनका सिलेक्शन हो चुका है वो पीटी पे ध्यान दीजिए। हो सकता है कि रिवाइज रिजल्ट नहीं आए, अगर आएगा तो आउट टाइम मिल जाएगी। तो आप लोग अपने पीटी पे ज़रूर ध्यान दीजिए पहले, क्योंकि बहुत कम टाइम है। यहाँ से बाद आपका पूरा फाइनल सिलेक्शन ही होगा, तो आप लोग पीटी पे ही ज़्यादा ध्यान दीजिए। जो भी सोशल मीडिया पे चल रही है रिवाइज फिर से रिजल्ट आएगा ये आएगा वो पर ध्यान मत ज़्यादा दीजिए, आप लोग पीटी पे ध्यान दीजिए। तो जैसे ही कोई अपडेट आता है तो हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मिलते हैं। अगर कोई भी डाउट रह जाती है तो कमेंट में डाउट करके कमेंट करके मुझसे डाउट क्लियर कर सकते हैं। Thank you so much. Next update में आपसे मैं फिर मिलता हूँ।